नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news 24 और मैं हूं स्वाति आपके साथ। भारतीय जनता पार्टी को 2024 के लोकसभा चुनाव में कड़ी टक्कर देने के लिए 26 विपक्षी दलों ने मिलकर इंडिया गठबंधन का निर्माण किया, जिसका आज बैठक दिल्ली में हो रही है। बता दें कि विपक्षी गठबंधन इंडिया की आज चौथी बैठक दिल्ली में हो रही है। वहीं इस बैठक को लेकर भी काफी चर्चा हो रहा है। विपक्षी गठबंधन इंडिया के पीएम पद के उम्मीदवार और नेतृत्व को लेकर भी काफी चर्चाएं हो रही है। इसी बीच अब चुनावी रणनीतिकार एवं जन सुराज यात्रा के सूत्रधार प्रशांत किशोर का बयान सामने आया है। उन्होंने दिल्ली में हो रही इस बैठक को लेकर राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव और बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को निशाने पर लिया है। तो चलिए खबर को विस्तार से जानते हैं। इंडिया गठबंधन की आज दिल्ली में बैठक हो रही है। इस बीच गठबंधन की ओर से पीएम पद के उम्मीदवार और नेतृत्व को लेकर फिर से चर्चा तेज हो गई है। इस बाबत जन सुराज यात्रा के सूत्रधार प्रशांत किशोर ने कहा कि इंडिया गठबंधन में सबसे बड़ा दल कांग्रेस है, इस लिहाज से गठबंधन का नेतृत्व उसे ही करना चाहिए। वहीं पीएम पद की उम्मीदवारी को लेकर कहा कि पहले आप चुनाव लड़ेंगे, जीतेंगे, उसके बाद प्रधानमंत्री पद की बात होनी चाहिए। प्रशांत किशोर ने आगे कहा कि कुछ लोग प्रधानमंत्री के पद के लिए जदयू के नेता नीतीश कुमार के नाम का राग अलाप रहे हैं। इस पर किशोर ने कहा कि बिहार की पार्टियों की गठबंधन में क्या भूमिका हो सकती है, ये तो अपने मुंह मियां मिट्ठू बने रहना है। प्रशांत किशोर ने आगे कहा कि बिहार के नेताओं को इंडिया गठबंधन में कौन पूछ रहा है, देश की राजनीति में नीतीश कुमार को कोई नहीं पूछ रहा है। पीके ने कहा कि पहले आप गठबंधन बनाएंगे, चुनाव लड़ेंगे और जीतेंगे, उसके बाद प्रधानमंत्री पद की बात होगी। बिहार में बड़बोलापन यहाँ के राजनीतिक जीवन की सच्चाई है। वहीं आरजेडी पर तंज कसते हुए प्रशांत किशोर ने कहा कि जिस पार्टी के लोकसभा में जीरो सांसद हैं, वो बता रहे हैं कि देश का अगला प्रधानमंत्री कौन होगा, इसे बड़बोलापन ही कहा जाएगा। प्रधानमंत्री कौन बनेगा इसका फैसला वे पार्टियां कर सकती हैं जिनके सांसद जीत कर आते हैं। आपका जीरो सांसद जीता हुआ है और आप कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री कौन होगा। ये तो ऐसे हुआ कि हम यहाँ से बैठकर कहें कि अमेरिका का राष्ट्रपति कौन होगा। बता दें कि दरभंगा के ताराडीह प्रखंड में प्रशांत किशोर ने कहा कि जहां तक बात इंडिया गुट में प्रधानमंत्री पद के लिए रस्साकशी की है, तो अभी तो इंडिया गुट की तीन चार बैठकें ही हुई है, अभी कोई कार्यक्रम तय नहीं हुआ है, सीट एडजस्टमेंट तक नहीं हुआ है। ये भी पता नहीं है कि गठबंधन में शामिल पार्टियां चुनाव कैसे लड़ेंगी। कॉमन सेंस की बात है कि इंडिया गुट में सबसे बड़ा दल कांग्रेस है, तो स्वाभाविक तौर पर इंडिया गुट का नेतृत्व भी कांग्रेस के पास रहेगा। आप चाहे तो जितना हल्ला मचा लीजिए, कांग्रेस को छोड़कर कोई दूसरा कैसे इंडिया गुट का नेतृत्व कर सकता है। कांग्रेस छोड़ भी दे तो दूसरा बड़ा दल टीएमसी है, वो भी छोड़ देगी तो तीसरा बड़ा दल डीएमके है। साथ ही उन्होंने कहा कि बिहार में तो 40 में से उनचालीस सांसद एनडीए गठबंधन के हैं। तो जैसा कि आपने सुना चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर को, बता दें कि आज जो विपक्षी दलों की बैठक दिल्ली में हो रही है, उसको लेकर सभी राजनीतिक दलों ने ये कयास लगाना शुरू कर दिया है कि इस बैठक में हो सकता है कि पीएम पद के उम्मीदवार और नेतृत्व का खुलासा किया जा सके। इसी बीच इस पर प्रशांत किशोर का बयान आया है। उन्होंने कहा कि जदयू वाले ये कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री के उम्मीदवार नीतीश कुमार हो सकते हैं, हालांकि ये कहीं से मुमकिन नहीं है। वहीं उन्होंने राजद सुप्रीमो लालू यादव पर तंज कसते हुए कहा कि आरजेडी जिनके जीरो सांसद है, इसके बावजूद वो बता रहे हैं कि देश का अगला प्रधानमंत्री कौन होगा। साथ ही उन्होंने कहा कि अगर देखा जाए तो इस विपक्षी गठबंधन इंडिया में जो सबसे बड़ा दल है वो कांग्रेस है, तो स्वाभाविक तौर पर कांग्रेस ही इस विपक्षी गठबंधन का नेतृत्व कर सकता है। फिलहाल इस वक्त की खबर में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे YouTube channel ek news 24 को सब्सक्राइब कर ले। यदि आप हमें Facebook पर देख पा रहे हैं तो हमारे Facebook पेज को भी फॉलो करें और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।